Hey everyone, welcome back to our newvlog. तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, हम भी अच्छे हैं। और आज मैं जा रही हूँ अपने बचपन की फ्रेंड से मिलने। पहले मेरे ही गांव में अपनी नानी के यहाँ रहती थी, पर जब थोड़ी बड़ी हो गई तो फिर अपने घर चली गई, वहीं रहने लगी अपने गांव, मतलब कि यहाँ गाय घाट में। तो हम वहाँ पे पहुँचने के बाद गाय घाट, उसका घर तो जानते नहीं थे, इसलिए उसका वेट कर रहे थे। तो वो आने वाली थी यहीं पे मिलने। और यहाँ से मिलने के बाद फिर हम लोग गए थे Patna Ka Gurdwara देखने। ये पटना का सबसे बड़ा gurudwara है और इसके बगल में ही एक और gurudwara था, वहाँ भी हम लोग गए थे। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और क्या बोल सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है ना gurudwara बहुत ही बड़ा है, पटना का मशहूर है gurudwara सबसे बड़ा। और यहाँ पे बहुत सारा एरिया भी था, ये सब देख सकते हैं। यह सब रूम बना हुआ था, ये सब में जो बाहर से लोग आते होंगे ना उनके लिए रूम यहाँ पे मिलता है। और जो भी बैग थैला वगैरह सब था उधर साइड में रख लेते हैं, चप्पल जूता सब। और ये है मेरी फ्रेंड की फ्रेंड, और ये जो रुमाल रखी हुई है सिर पे वो मेरी फ्रेंड है और उसकी एक बहन थी। और मेरी फ्रेंड की जो फ्रेंड है उसका एक भतीजा था। हम लोग चार लोग यहाँ आए हुए थे घूमने। और ये सब देख सकते हैं, जितना भी रूम उधर दिख रहा है ना सब रूम था वहाँ पे। जो बाहर से लोग आते हैं ना उन लोग के ठहरने का यहाँ पे व्यवस्था पूरा किया हुआ था। और हर बालकनी में फूल लगा हुआ था। और बहुत ही मतलब भीड़ भाड़ तो थोड़ा था ही, उतना भी ज़्यादा नहीं था। और यहाँ सर ढकना बहुत ही ज़रूरी था, इसलिए सभी अपने सर ढक के ही गए थे। थोड़ा सा भी सर अगर नीचे पल्लू गया तो बहुत बोलते थे वहाँ। ये देख सकते हैं बहुत ही बड़ा एरिया है यहाँ पे। और इसके बगल में ही एक और था, वहाँ भी हम लोग गए थे। और यहाँ भी लंगर चल रहा था, पर हम लोग लंगर में नहीं खा पाए थे क्योंकि बहुत ही भीड़ भाड़ था। और देख सकते हैं कितना फूल पौधा ये सब है। और ये देख सकते हैं सभी फोटो क्लिक करवा रही थी वो लोग, और हम भी थोड़ा वीडियो ले रहे थे। ये देखिए पंजाबी में लिखा हुआ है, जो पढ़ सकते हो वो पढ़ सकते हैं, हमें तो पढ़ना नहीं आता पंजाबी। ये जो एरिया था ना बहुत ही सुंदर था, देख सकते हैं कितना खूबसूरत बनाया हुआ है, बहुत ही अच्छा लग रहा था। और यहाँ देख सकते हैं बच्चे लोग खेल रहे हैं।
और ये है पीछे का एरिया, वो फ्रंट था और ये बैक का साइड है। और देख सकते हैं इधर बैक साइड भी बहुत ही अच्छा है। अंदर में, अंदर का तो नहीं वीडियो ले पाए क्योंकि अंदर का वीडियो लेना मना था और फ़ोटो वगैरह क्लिक करना मना था वहाँ। और ये लोग जो सब उधर साइड जा रहे हैं, ये देखिए ये लोग उधर जा रहे हैं ना, उधर ही साइड लंगर चल रहा था। और ये पानी का यहाँ पे व्यवस्था था पीने का सब। और वो लोग सब उधर जा रहे थे, हम लोग भी गए थे पर भीड़ बहुत होने के कारण हम लोग लौट आए। और फिर हम लोग दूसरे gurudwara गए थे, तो वहाँ थोड़ा भीड़ कम था, यहाँ बहुत भीड़ था क्योंकि ये पटना का सबसे बड़ा gurudwara है। और वहाँ भी लोग जाते हैं पर उतना नहीं, थोड़ा कम। और आपको एक और gurudwara का दिखाए थे, वहाँ तो एकदम लोग बहुत कम ही जाते हैं। आप वहाँ का देख ही चुके होंगे कितना मतलब कम लोग गए हुए थे। और यहाँ का भी एरिया बहुत ही सुंदर था, उतना बड़ा नहीं था जितना बड़ा वहाँ था, पर यहाँ का भी बहुत ही अच्छा था। ये दूसरा gurudwara है, यहाँ भी सब व्यवस्था था, देख सकते हैं। और अंदर तो जानते ही हैं कि फ़ोटो वगैरह क्लिक करने के लिए मना था, और यहाँ भी मना था वीडियो बनाना, ये सब थोड़ा सा ही ले पाई थी, ज़्यादा नहीं, बस यही थोड़ा सा लिए थे, ज़्यादा नहीं, क्योंकि उधर आगे गए तो गार्ड लोग जो थे ना वो मना करने लगे, तो फिर हमको बंद करना पड़ा। तो ज़्यादा बड़ा वीडियो तो है नहीं, तो बस इतना ही था। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और जैस कैसा लगा आपको हमारा वीडियो ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, और वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं क्योंकि ये आगे का वीडियो अब नहीं है। तो बस बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले ब्लॉग में।